हलो दोस्तो वेलकम बैक टो मैं चैनल दोस्तो आज हम एक्स्प्लेइन करने जा रहे हैं 2007 में आई एक रोमांस कॉमेटी मुवी को जिसका नाम है वर्जिन टेटरी तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं मुवी के शुरूआत होती है और हम लोरेंजो नाम के एक लड़के को देखते हैं जो जर्बीनो नाम के एक आदमी से बच कर भाग रहा था लोरेंजो यहां किसी तरह से जर्बीनो से बच कर भाग जाता है लेकिन जर्बीनो अपने आदमियों से लोरेंजो को कैसे भी करके उ हम देखते हैं कि लोरेंजों अपने दोस्त के पास आता है लोरेंजों के दोस्त इसे शहर से बाहर जाने के लिए कहते हैं ताकि जरबीनों संद्र है और नू ना पाई माता पिता प्लेग बिमारी की वज़े से मर गए थे पैंपीनिया यहां पर रोही रही थी कि तभी यहां पर जर्बीना आता है जर्बीनो यहां पैंपीनिया से कहता है कि अब यह अकेली है तो अब यह क्या करेगी क्योंकि इसके माता पिता अब तो इस दुनिया में नहीं र कि तभी जर्बीनो इससे कहता है कि तुम्हारे फादर ने मुझसे धेर सारे पैसे लिये थे इसलिए उनके मरने के बाद उनकी सारी दौलत मेरी हो गई है जर्बीनो पेंपिनिया से कहता है कि तुम्हारे पास केवल ये घर बचा है और अगर तुम इस घर को अपने पास में लखना चाहती हो तो तुम्हें मेरे साथ में शादी करनी पड़ेगी इसके बाद हम लोरेंजो को देखते हैं जिसके पीछे जर्बीनों के आदमी पड़े थे लोरेंजो यहां एक आदमी से मिलता है जो की एक डेड़ बोडी को लेकर यहां से चार हाथ था लोरेंजो इस कि अचानक से मौत हो गई यह सुनकर लोरेंजो यहां से चला जाता है लोरेंजो जर्बीनों के आदमी उसे बचने के लिए एक पीड़ पर च्ढ़ जाता है और यही पर बेहोश हो जाता है हम देखते हैं कि कुछ नन लोरेंजो के पास आती है जो इसे उठा कर चर्च में लेकर आती है चर्च में दो नन लोरेंजो को बेहोश देखकर इसे अजीब तरीकी से चूने लगती है लेकिन हम देखते हैं कि लोरेंजो को अब होश आ गया था लेकिन ये जान बूच कर बेहोश होने का नाटक करता है एक नन लोरेंजो को किस करने जा रही थी कि तभी इनकी हैड यहां पर आती है अपनी सीनियर को देखकर ये दोनों लोरेंजो से दूर हो जाती है ये दोनों अपने सीनियर को बताती है कि ये आदमी एक गुंगा बहरा है इंके बाद सुनकर सीनियर नन काफे खुश होती है क्यूंकि इन्हें एक गुंगा बहरा ही आदमी चाहिए होता है ताकि वो यहाँ चर्च का काम कर सके सीनियर लोरेंजो को यहां काम पर रख लेती हैं इसके बाद हम लोरेंजो को देखते हैं जो की नहा रहा था कि तभी दोनन इसके पास आती है ये दोनों लोरेंजो के साथ यहां नहानी लगते हैं लोरेंजो भी यहां गूंगा बहरा बनने का पूरा फायदा उठाता है और ये इन दोनों के साथ यहां पर खपागप्पी करता है इसके बाद हम पेंपिनिया को देखते हैं जो जरबीनों से अपना पीछा चुडाने के लिए ये एक चर्च में आती है और ये वही चर्च हो बताती है कि वो यहां का माली है जो चर्च की देखभाल करता है लेकिन अफसोस की बात यह है कि वो एक गूंगा बहरा है जिसकी वजह से वो सुन और बोल नहीं सकता कुछ समय बाद लोरेंजो को एक नन बुलाती है इसलिए लोरेंजो उस नन के साथ चाड़ियों में जात लोरेंजो घपागप कर ही रहा था कि तब ही पैंपेनिया यहां पर आ जाती है जो यह सब देख लेती है यह देख पैंपेनिया को काफी चलन महसूस होती है क्योंकि यह खुद लोरेंजो को पसंद करने लगे थी इसके बाद हम रश्या के राजा जर्जैस्की को देखते ह जो कि पैंपेनिया के राजमहल में आता है लेकिन जर्बीनो जर्जैस्की से कहता है कि पैंपेनिया ने भाग कर अपनी शादी कर ली है यह सुनकर जर्जैस्की को काफी बुरा लगता है और यह यहां से अपने शहर के लिए निकल जाता है लेकिन रास्ते में एक आदमी ज और कहता है कि पेंपेनिया कई दिनों से इसका दूसरे शहर में इंतिजार कर रही है यह सुनकर जरजस्की अपने आद्मियों के साथ उस शहर में जाने के लिए निगल जाता है इसके बाद हम लोरेंजो को देखते हैं जिसके पास दो नन खाना लेकर आती हैं क्यूंकि अब इन्हीं भी पता चल गया था कि लोरेंजो सभी नन के साथ में खपागप कर रहा था इसलिए ये दोनों भी लोरेंजो के साथ घपागप करना चाहती थी लोरेंजो भी इनके बाद खुशी-खुशी से माल लेता है और ये इनके साथ यहीं पर घपागप करता है इसके लोरेंजो गूंगा बहरन नहीं है एक दिन पेंपेनिया अकेले लोरेंजो के पास आती है पेंपेनिया यहां लोरेंजो के पास आकर इसकी आखों पर पट्टी बान देती है पट्टी बान कर पेंपेनिया यहां अपना नकाब उठाकर कहती है कि यह इससे प्यार करती है और वजह से ये इसके साथ शादी भी करना चाहती है पेंपेनिया यहां लोरेंजो को एक किस करके चली जाती है ये किस लोरेंजो को काफी अच्छा लगता है लेकिन उसकी आखों पर पट्टी बंदी थी इसलिए वो देख नहीं पाता कि ये लड़की आखिर थी कॉल अगले दि पेंपेनिया यहां सीनियर को सच इसलिए बताती है ताकि लोरेंजो अब किसी के साथ घपागप ना करे इस बात से सीनियर लोरेंजो के उपर काफी गुस्सा होती है इसलिए ये लोरेंजो को लात मार कर चट सिर्फ बहार निकाल देती है हम देखते हैं कि पेंपेनिया साथ अपने घर्ड पर लेकर आते। इसके बाद, हम, जर्जपि को देलु देखते。 जोकि पेंपे 역시 कर ठाफ यहां एक लड़की को देखता है। यह लड़की जर्जेस्की इससे कहता है कि तुम्हारे फादर ने मेरी शादी तुम्हारे साथ में तैय की थी इसलिए मैं तुमसे शादी करने आया हूँ दरसल जर्जेस्की ने पेंपेनिया को पहले कभी भी नहीं देखा था इसलिए ये इस लड़की को ही Pempenia मान लेता है दूसरी तरफ हम असली वाली Pempenia को देखते हैं जो Lorenzo को लेकर अपने घर पहुँच कही थी बातो ही बातो में Lorenzo Pempenia से कहता है कि ये जिस Church में काम करता था इसे वहाँ की एक लड़की से प्यार हो गया था लेकिन उस लड़की ने इसकी आखों पर पट्टी बांग कर इसे किस किया था इसलिए ये उसका चैरा नहीं देख पाया पैमपेनिया समझ जाती है कि लोरेंजो इससे सच में प्यार करता है पैमपेनिया लोरेंजो को बताने जा रही थी कि यहीं वो लग्की है जिसने इसे उस दिन किस किया था पैमपेनिया यहाँ पर कुछ बताती कि उससे पहले ही यहाँ पर जर्बीनो आ जाता है जर्बीनो जब यहां लोरेंजो को देखता है तब यह इस पर काफी गुस्सा होता है जर्बीनो यहां लोरेंजो के साथ लड़ने लगता है जर्बीनो लोरेंजो को मारने ही वाला था कि तब ही यहां पर फैम्पीनिया आती है और ये जर्वीनों से कहती है कि अगर इसने लोरेंजों को मारा तो ये इससे कभी भी शादी नहीं करेगी ये सुनकर जर्वीनों लोरेंजों को नहीं मारता और ये लोरेंजों को पकड़ कर इसे कैद काने में ढाल देता है अगले दिन पेंपीनिया जर्बीनो से कहती है कि कल ये इससे शादी करेगी इसलिए ये चाती है कि जर्बीनो लोरेंजो को कैद खाने से आजाद कर दे जर्बीनो पहले तो पेंपीनिया की बात नहीं वानता लेकिन पेंपेनिया इससे कहती है कि जब तक ये लोरेंजो को आजाद नहीं करेगा तब तक ये इससे शादी नहीं करेगी अब ना जाकर भी जरबीनो लोरेंजो को छोड़ देता है कैट से छूटने के बाद लोरेंजो यहां से इंचानी लगता है लेकिन हो सोचता है कि अगर ये आज जर्बीनों से सिंदा बचा है तो सिर्फ पेंपेनिया की वजह से क्यूंकि अगर पेंपेनिया नहीं होती तो जर्बीनों इसे मार डालता लोरेंजो कैट से छूटने के बाद वापस से पेंपेनिया के पास आता है ये देखता है कि जर्बीनो पेंपेनिया के साथ जबरदस्ती शादी कर रहा था हम देखते हैं कि यहाँ पर जर्जैसकी भी आ जाता है जिसके पास गन होती है गन देखकर जर्बीनो इससे दर कर भागने लगता है अब लोरेंजो भी यहाँ पर आ चुका था इसलिए ये जर्बीनो के आदमियों से लडने लगता है जर्जैसकी और लोरेंजो जर्बीनो के कई सारे आदमियों को मार देते हैं आखरी में जर्जैसकी जर्बीनो से लड़ता है और ये इसे भी मार देता है अब Pampenia यहाँ पर आती है जो जर्जेसकी से कहती है कि वो इससे शादी नहीं कर सकती क्यूंकि यह Lorenzo से प्यार करती है जर्जेसकी जब Pampenia का चहरा देखता है तब वो कहता है कि तुम Pampenia नहीं हो क्यूंकि मैंने उसे देखा है तब ही यहाँ पर वो दूसरी लड़की आती है जो जरजस्की को जील पर मिली थी ये लड़की पेंपेनिया की फ्रेंड मालिशा होती है मालिशा को देखकर जरजस्की कहता है कि मैं तो इससे ही शादी करूँगा हम देखते हैं पेंपेनिया लोरेंजो के पास आती है और इसे अपने साथ शादी के लिए कहती है लेकिन लोरेंजो कहता है ये इससे शादी नहीं कर सकता क्यूंकि ये किसी और से प्यार करता है ये सुनकर पेंपेनिया कहती है कि ठीक है तुम उसी से शादी करना लेकिन तु मुझे यहाँ पर एक बार किस करके जाओ। लोरेंजो यहाँ ना जाकर भी पेंपेनिया को किस करता है। पेंपेनिया को किस करने की वजह से लोरेंजो को पता चल जाता है कि पेंपेनिया ही वो लड़की है जिसने इसे चर्च में इसकी आखों पर पट्टी बानकर इसकी साथ में किस किया था। ये जानकर लोरेंजो काफी खुश होता है इसी के साथ ये मोवी यही पर खत्म हो जा इहां